हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? न्यूमेरिकल भी आते हैं क्या bst में सर? प्लीज करा दो, प्लीज करा दो, इतने कमेंट्स हैं। तो आज मैंने फाइनली सोचा कि आपको एक छोटी सी वीडियो बना के आपके पाँच नंबर पक्के कर दूं, क्योंकि न्यूमेरिकल आता है, पूरे पूरे चांस है। सीबीएसई के सैंपल पेपर में भी न्यूमेरिकल आया हुआ है। अब ये न्यूमेरिकल करना कैसे है मैं तुम्हें अच्छे से समझाता हूँ, ये न्यूमेरिकल किस टॉपिक पे आएगा। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन चेक करते हैं और उस क्वेश्चन के थ्रू समझते हैं किस टाइप से न्यूमेरिकल आएगा और तुम्हें उसे कैसे प्रेजेंट करना है, तुम्हें उसे कैसे सॉल्व करना है, राइट। चलो समझते हैं। हेल्थ केयर लिमिटेड एक कंपनी है जो इंगेज करती है प्रोडक्शन ऑफ ऑर्गेनिक फूड में। तुम्हें कहानी सुनाने की कोशिश करेगा और कहानी के अंत में तुमको यही बोलेगा कि भैया हमें इस काम के लिए पैसों की जरूरत है। अब वो पैसा डेट से इशू करेंगे या इक्विटी से इशू करेंगे, दोनों ऑप्शन कंपनी के पास है। कंपनी उसमें से एक ऑप्शन को चूज कर लेगी, आपको बताना है ऑप्शन सही चूज किया या गलत किया, या फिर सीधे आपसे पूछ लेगा आप बताओ कौन सा ऑप्शन को चूज करें और कौन सा सही होगा कौन सा गलत। ध्यान समझना, वही कहानी शुरू हो रही है। Presently it sells its product through indirect channels of distribution. The company is planning to start its own showroom and online portal. The financial, the finance manager suggested to use of debt to invest in showrooms and online portal. अब इन्होंने सजेस्ट कर दिया और किसी किसी क्वेश्चन में दो ऑप्शन दे देता है, तो मैं आगे वो भी दिखाऊंगा तुमको, वो क्वेश्चन भी कराऊंगा। बट यहाँ पे जो फाइनेंस मैनेजर है ना, उसने बोला भाई देखो तुम्हें पैसों की जरूरत है, ऑनलाइन काम करना है, पोर्टल बनाना है, शोरूम बनाना है, तो ये लो पचास लाख रुपए, <clears throat> सॉरी पचास लाख नहीं, मतलब डेट से लेना, जो पैसे जितने भी चाहिए ना डेट से लेना, इक्विटी मत इशू करना, ठीक है जी। तो कंपनी प्लान करती है डेट कैपिटल को चालीस लाख, कंपनी कहती है चालीस लाख रुपए लोन ले लेंगे आईसीआईसीआई बैंक से, तो आईसीआईसीआई बैंक से दस परसेंट पे लोन ले लेंगे। तो यहाँ पे मुझे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिला है वो कितना है क्लास, दस परसेंट पे मुझे चालीस लाख का लोन चाहिए। द प्रेजेंट कैपिटल बेस, अभी इनके पास नौ लाख रुपए नहीं है, नौ लाख इक्विटी शेयर है, दस का एक, नब्बे लाख की कैपिटल है, टैक्स रेट थर्टी परसेंट है। In the context of the above case, assuming expected rate of return same in current year, हम मानेंगे कि जो आरओआई है वो पंद्रह परसेंट है। Do you think the decision use of debt is justified? क्या ये जो डेट इन्होंने इशू किया है ये सही इशू किया या गलत इशू किया? इसको डेट इशू करने की जगह क्या पता शेयर इशू कर देते, और डेट इशू करने से क्या ऐसा फायदा हो गया, तो आपको क्लास चेक करके बताना है। तो इस पूरे सिचुएशन में हम क्लास एक काम करेंगे, हमारे पास क्वेश्चन को सॉल्व करने का दो तरीका है। पहले मैं रूल बताता हूं क्लास, अगर कभी भी तुम्हारा आरओआई रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट ज्यादा है, किससे ज्यादा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट से, तो तुम्हारा डेट इशू करना करेक्ट डिसीजन होगा, क्योंकि डेट इशू करने से तुम्हारा जो अर्निंग पर शेयर है, शेयर होल्डर की जो अर्निंग है, वेल्थ है, वो बढ़ जाती है। तो मतलब सर मुझे आरओआई देखना है और रेट ऑफ इंटरेस्ट देखना है, देखना है ज्यादा कौन सा है। अगर आरओआई ज्यादा है इसका मतलब डेट इशू करना अच्छी बात है। तो सर क्या हम इसमें देख सकते हैं? यस, आप देख सकते हो। अभी ये चालीस लाख, अभी इनके पास कितनी कैपिटल है क्लास, अभी इनके पास नौ लाख कैपिटल है। प्रेजेंट कैपिटल बेस कितने की है क्लास, नौ लाख है, और नौ लाख इंटू दस का एक, नब्बे लाख का प्रेजेंट कैपिटल बेस है, और पंद्रह लाख का इनको आरओआई है, और इन्होंने जो उधार लिया है वो दस परसेंट पे लिया है। तो जाहिर सी बात है बिकॉज तुम्हारा जो आरओआई है वो रेट ऑफ इंटरेस्ट से ज्यादा है, तो डेट इशू करने से कंपनी की अर्निंग पर शेयर बढ़ेगी, शेयरहोल्डर का वेल्थ बढ़ेगा, this is justified, debt issue करना ठीक है। तो सर तो हो गया, बहुत ही सिंपल है। अगर आरओआई कम होता सर तो डेट इशू करना कंपनी के लिए अच्छा नहीं है, कंपनी की इक्विटी वेल्थ कम होगी। लेकिन मैं कभी भी तुम्हें सजेस्ट नहीं करूंगा कि तुम इस तरीके से आंसर लिखो, मैं तुम्हें प्रैक्टिकली शो करके दिखाऊंगा कि तुम्हें आंसर्स को लिखना कैसे है। हालांकि तो तुम्हें समझ आ गया कि अगर आरओआई ज्यादा है तो डेट इशू करो, आरओआई कम है तो इक्विटी इशू करो, तो फायदा होगा, राइट। लेकिन दो मेथड है, पहला तो मैंने बता दिया थियोरी मेथड, दूसरा है क्लास प्रॉब्लम को सॉल्व करके, राइट। प्रॉब्लम सॉल्विंग यानी कि आप देखोगे रियली में चेक करोगे कि तुम्हारा ईपीएस पहले कितना था, ओल्ड ईपीएस कितना था, न्यू ईपीएस कितना है, और ये बढ़ रहा है या घट रहा है। और ये भी बहुत आसान है, अगर आप इन्हीं क्वेश्चन की जो मैं तुम्हें अभी करा रहा हूँ, अगर आप इनकी भी जम के प्रैक्टिस कर लो तो न्यूमेरिकल में इससे बाहर नहीं जाएगा, इसकी मेरी गारंटी है, डोंट वरी, राइट। तो एक टेबल ऐसा बना लो क्लास, और आप दो सिचुएशन यहाँ बना लेते हैं, यहाँ सोर्सेस लिख देते हैं, सोर्सेस यहाँ दो सिचुएशन बना लेते हैं, सिचुएशन, अ, सिचुएशन वन, सिचुएशन वन और सिचुएशन टू, ठीक है। फिर हम इसको एक्सप्लेन कर देंगे, राइट। तो सबसे पहले इनके पास जो इक्विटी है सिचुएशन वन में, इक्विटी है नब्बे लाख की। नब्बे लाख कैसे आया था? नब्बे लाख कैसे आया था? नौ लाख है, दस का एक, तो ये बन गया नब्बे लाख। तो यहाँ भी सिचुएशन टू में भी कितनी इक्विटी कैपिटल है? नब्बे लाख, ठीक है। फिर इस सेकेंड टाइप में डेट इशू कर रहे हैं, तो यहाँ पे तो डेट कुछ नहीं था पहले, अब इन्होंने डेट इशू किया चालीस लाख का, राइट। तो जो टोटल कैपिटल आपके पास आ गई है, टोटल कैपिटल यहाँ पे तो नाइन्टी लाख ही होगी, यहाँ पे एक करोड़ तीस लाख, एक करोड़ तीस, पता नहीं कितने जीरो होते हैं इसमें, लाख, राइट, एक करोड़ तीस लाख, राइट। अब सुनना मेरी बात, अब ये कहते हैं, अब ये कहते हैं कि जिनका आरओआई है यानी कि प्रॉफिट बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स, वो पंद्रह परसेंट है, तो नब्बे का पंद्रह परसेंट कितना होगा? नब्बे लाख का पंद्रह परसेंट एक पैंत कितना बनेगा चेक करो, नब्बे लाख का पंद्रह परसेंट, नाइन्टी लाख का फिफ्टीन परसेंट निकालो। अच्छा, और ये एक करोड़ तीस लाख का पंद्रह परसेंट भी निकाल लेना, नब्बे लाख का पंद्रह परसेंट, तो ये आ गया क्लास तेरह लाख पचास हजार। और ये एक करोड़ तीस लाख का अगर आप निकालते हो, एक करोड़ तीस लाख का पंद्रह परसेंट, ये आएगा उन्नीस लाख पचास हजार, ठीक है। तो तुम्हारा profit before interest and tax तो निकल गया जी, आ गई सर वो बात समझ, ठीक है सर। अब तुम माइनस करोगे इसमें से इंटरेस्ट, तो भैया पहले तो डेट कुछ था नहीं तो इंटरेस्ट कुछ था नहीं। अब यहाँ पे तुमने चालीस लाख का डेट दस परसेंट में लिया है तो तुम्हें इंटरेस्ट ही इंटरेस्ट देना पड़ेगा चार लाख का। तो तुम्हारे पास आ गया प्रॉफिट बिफोर टैक्स, वो कितना आ गया, लाइन भी खींच सकते हो, चलेगा। यहाँ तो तेरह लाख पचास हजार ही रहेगा और यहाँ पे उन्नीस लाख पचास से चार गया तो पंद्रह लाख, फिफ्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड, डन। अब तुम टैक्स की पेमेंट करोगे, टैक्स कितना था जरा चेक करो, टैक्स रेट था थर्टी परसेंट, टैक्स रेट थर्टी परसेंट है, तो टैक्स थर्टी परसेंट आप घटा दोगे, तेरह लाख पचास हजार का थर्टी परसेंट, ठीक है, तेरह लाख पचास हज़ार का थर्टी परसेंट, तो यहाँ से आप घटा दोगे five lakh eighty five thousand का टैक्स लग गया। यहाँ तेरह लाख पचास हज़ार का थर्टी परसेंट अगर आप निकालते हो तो ये आएगा चार लाख पाँच हज़ार। तो ये जो तुम्हारे पास अब प्रॉफिट आया है, कहानी सिमिलर लाइन बाय लाइन, पहले कैपिटल फिर पीबीआईटी, कई बार पीबीआईटी दिया भी रहता है, माइनस करोगे interest, PBT minus tax, PAT, profit after tax, ठीक है। अब तेरह लाख पचास हज़ार में से तेरह लाख पचास हज़ार में से चार लाख पाँच हज़ार घटा दोगे, चार लाख पाँच हज़ार, तो आएगा nine lakh forty five thousand. Nine lakh forty five thousand तुम्हारे पास बचा हुआ है और तुम्हारे पास डिवाइड देना है नंबर ऑफ शेयर से। तुम्हारे पास इस क्वेश्चन में नौ लाख शेयर्स थे, कितने शेयर्स थे? नौ लाख। अब नाइन लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड को आप डिवाइड दोगे नौ लाख से तो कितना क्लास बनेगा? एक रुपये पाँच पैसे, यानी कि अर्निंग पर शेयर जो तुम्हें मिल रहा है वो हर एक शेयर पे एक रुपये पाँच पैसे कमा रहे हो तुम, पहले कमा रहे थे। अभी देखो तुम्हारे पास पंद्रह लाख पचास हजार का प्रॉफिट है, माइनस फाइव एटी फाइव घटा दोगे तो प्रॉफिट बचा नाइन लाख सिक्सटी फाइव थाउजेंड का। और इसमें क्योंकि तुमने डेट इशू करे हैं तुम्हारे पास शेयर्स अभी भी नौ लाख का ही है, क्योंकि भाई तुमने एक्स्ट्रा डेट इशू किया ना, शेयर्स तो बढ़ेंगे नहीं क्योंकि तुमने डिबेंचर इशू किया, नंबर ऑफ शेयर तो सेम रहेंगे। तो अगर तुम इसको क्लास डिवाइड दोगे नौ लाख से तो तुम्हारे पास आएगा एक रुपये सात पैसे, राइट, एक रुपये सात पैसे। तो आपको क्या देखने को मिल रहा है कि जो तुम्हारा अर्निंग पर शेयर है वो बढ़ रहा है। तुम्हारा जो अर्निंग पर शेयर पहले एक रुपये पाँच पैसे था, अब वो अर्निंग पर शेयर बढ़ के एक रुपये सात पैसे हो गया है। भले ही तुमने इंटरेस्ट पे कर दिया एडिशनल फोर्टी लाख पे, तब भी तुम्हारा जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है ना यहाँ पे ये ज़्यादा है। तो प्रॉफिट जब तुम्हारे पास ज़्यादा बच रहा है, नंबर ऑफ शेयर सेम है, अगर तुम इक्विटी इशू करते ना यहाँ नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ जाते, नीचे डिनोमिनेटर में ज़्यादा हो जाता, बट यहाँ पे नहीं है। तो आप ऐसा कह सकते हो, प्रैक्टिकली आप यहाँ लिख सकते हो कि here earning per share increases by issuing debt, so this statement, this decision is very justified, क्योंकि यहाँ पे फिर आप आरओआई की बात भी कर सकते हो कि यहाँ पे जो आरओआई है वो ज़्यादा था रेट ऑफ इंटरेस्ट से, इसलिए डेट इशू करना फायदेमंद है। और ऐसा अर्निंग पर शेयर में भी दिख रहा है। तो आप दोनों की बात कर लोगे, एक लाइन आरओआई के बारे में लिख दोगे, एक लाइन ये पूरा प्रेजेंटेशन करके इसको एक्सप्लेन करके दिखा देना कि अर्निंग पर शेयर कंपनी का पहले एक रुपये पाँच पैसे था, अब ये बढ़कर क्लास एक रुपये सात पैसे हो गया है, तो अर्निंग पर शेयर बढ़ रहा है, सो डेट इशू करना अच्छा है class, this decision is totally justified. Okay, चलो अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं क्लास, ये भी वैसे ही क्वेश्चन है। वंस लिमिटेड के पास जो कैपिटल है वो दस लाख रुपए की है, डिवाइड इंटू सौ का एक। अच्छा, अगर सौ का है तो दस हजार शेयर्स होंगे, राइट, कितने शेयर? दस हजार शेयर। फॉर एक्सपेंशन पर्पस वही कहानी सुनाएगा, पैसों की जरूरत है। एडिशनल फंड पांच लाख चाहिए, तो मैनेजमेंट कहता है कि इनके पास दो ऑल्टरनेटिव है। पहला ऑल्टरनेटिव ये पांच हजार शेयर इशू करते सौ का एक, और दूसरा है कि ये पांच लाख रुपए डेट में ले लें दस percent, right. Companies present earning before instant tax जो है वो चार लाख। एक बात बताओ क्लास सब बच्चे, एक बात बताओ, एक बात बताओ, कितना कैपिटल है? 10 लाख। कितनी कैपिटल है मुझे बताओ? 10 लाख। 10 लाख का चार परसेंट, सॉरी 10 लाख पे आप 4 लाख कमा रहे हो, तो मतलब तुम्हारा आर ओ आई तो बहुत तगड़ा है यार। 10 लाख का तुम्हारा कैपिटल लगा हुआ है, 4 लाख कमा रहे हो, which is 4 lakh upon 10 lakh. आ-, आपने पढ़ा होगा अकाउंटिंग रेशियो के अंदर profit upon capital employed into 100। तो प्रॉफिट कितना है क्लास? 4 लाख, कैपिटल एम्प्लॉयड है 10 लाख इंटू 100, 40%, यानी कि आपका आर ओ आई 40% है। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? सिर्फ 10% है। तो इशू करो ना डेट, डेट इशू करने से फायदा होगा क्योंकि आर ओ आई ज्यादा है रेट ऑफ इंटरेस्ट से। सीधा देखते ही बता दिया मैंने। लेकिन आप क्या करोगे, फिर भी आप सॉल्व करोगे, ध्यान समझना कैसे। Assuming that the rate of return same है, रेट ऑफ रिटर्न हमेशा सेम रहता है, 40% ही है। और which alternative should be use by the company. अब देखो इसमें क्वेश्चन क्या कह रहा है, कौन सा अल्टरनेटिव कंपनी यूज करेगी। पिछले क्वेश्चन में रेट दिया था 15%, याद करो रेट दिया था यार आप 15% नीचे। इस क्वेश्चन में रेट नहीं दिया आपको, हम प्रॉफिट दे दिया है, तो भाई profit upon capital into 100 rate निकल आएगा। ओके, और आपको बताना है क्लास कंपनी क्या इशू करेगी, टैक्स रेट जो है वो 50% है। तो हम दोनों सिचुएशन अल्टरनेटिव 1 अल्टरनेटिव 2 करके देख लेते हैं, राइट। तो आते हैं क्लास, ऐसा एक टेबल बना देते हैं। अल्टरनेटिव 1 यहाँ लिख दो सोर्सेस, पर्टिकुलर्स भी लिख सकते हो। अल्टरनेटिव 1, अल्टरनेटिव 1 और अल्टरनेटिव 2। अगर आप ये सॉल्व कर दोगे ना, टीचर वैसे ही समझ जाएगा बच्चे ने बिल्कुल परफेक्ट किया है। तो अब इनके पास सबसे पहले जो था इक्विटी, वो कितना था क्लास? सबसे पहले इनके पास 10 लाख का कैपिटल था पहले, 5 लाख और ये इशू करेंगे, राइट। 10 लाख की कैपिटल थी, 10 लाख की कैपिटल, 5 लाख और इशू करेंगे तो यहाँ पे डेट, तो ये डेट कितना इशू करेंगे, अभी यहाँ पे कुछ नहीं, यहाँ पे 5 लाख रुपए का डेट इशू करेंगे और यहाँ पे ये इक्विटी इशू करेंगे, और ये दोनों क्लास एडिशनल है, राइट, ऐड किया है। तो यहाँ पे 5 लाख की इन्होंने इक्विटी ऐड की, यहाँ पे इक्विटी कुछ भी ऐड नहीं हुई है। तो अगर आप यहाँ देखोगे इनकी टोटल कैपिटल, इनकी जो टोटल कैपिटल है वो यहाँ पे भी 15 लाख है और यहाँ पे भी 15 लाख। 40% तुम्हारा क्लास EBIT है ना, EBIT earning before interest tax 40% है, क्योंकि तुमने अभी निकाल लिया था वो, तो दिखा देना वर्किंग नोट में, उसको भी करके दिखा देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 15 लाख का 40% तुम्हारा प्रॉफिट दोनों ही केस में कितना आ रहा है, 6 लाख, यहाँ भी 6 लाख का प्रॉफिट आ गया, राइट। अब समझना, अब तुम यहाँ से इंटरेस्ट माइनस करोगे, क्योंकि यहाँ जो तुमने 5 लाख लिया है इक्विटी से लिया है तो यहाँ कोई इंटरेस्ट नहीं होगा, लेकिन यहाँ जो तुमने 5 लाख लिया है वो डेट इशू किया है, और जिस डेट पे आप कितना ऑल्टरनेटिव है, ऑल्टरनेटिव 2 में 10% का इंटरेस्ट दोगे, 5 लाख का 10% जो कि 50,000 रुपए निकल कर आएगा। तो यहाँ जो तुम्हारे पास प्रॉफिट बचेगा वो बचेगा 5,50,000 प्रॉफिट बिफोर टैक्स, और यहाँ जो तुम्हारे पास प्रॉफिट बच-, बचेगा वो 6 लाख ही बचेगा। लेस करोगे टैक्स, ठीक है, ये क्या आ गया प्रॉफिट बिफोर टैक्स। अब टैक्स माइनस करोगे, टैक्स कितना है क्लास, 50% टैक्स है, 6 लाख का 50% कितना आ गया, 3 लाख। तो अब जो तुम्हारे पास बचेगा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, यहाँ पे तो 3 लाख ही बचेगा, और यहाँ 50% क्लास 2,75,000 आएगा, और यहाँ बचेगा भी कितना, 2,75,000। तो बच्चों को लगेगा कि सेकंड अल्टरनेटिव में सर प्रॉफिट कम हो गया, यहाँ प्रॉफिट ज़्यादा है, लेकिन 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 जब तुम डिवाइड दोगे नंबर ऑफ शेयर से, तो यहाँ पे 10 लाख शेयर्स है, सॉरी 10 लाख रुपए है 100 वाले शेयर्स, तो 10,000 शेयर्स प्लस तुमने यहाँ पे 5,000 शेयर और इशू कर दिया, क्योंकि तुमने देखो ना यहाँ पे 5,000 शेयर और इशू कर दिया ऑल्टरनेटिव वन में, 10,000 शेयर तुम्हारे पास शुरू में थे, 5 तुमने और इशू कर दिया, इक्विटी से पैसा ले रहे हो ना यहाँ पे, तो तुम्हारा डिवाइड जो दोगे वो दोगे 15,000 शेयर से, तो यानी कि आएगा कितना, 1 2 3, 1 2 3 15 दो तीन, 20 रुपए। तो यहाँ जो तुम्हारा अर्निंग पर शेयर निकल कर आ रहा है वो आ रहा है 20 रुपए का, यानी कि तुम हर शेयर पे 20 रुपए कमा रहे हो। लेकिन यहाँ पे जो शेयर्स हैं, यहाँ पे जो शेयर्स हैं वो 10,000 ही हैं, क्योंकि यहाँ पर क्लास शेयर्स कम नहीं हुए। यहाँ पे शेयर्स 15,000 थे, 3 लाख अपॉन 15,000, लेकिन यहाँ पे तो आपने डेट इशू किया है तो शेयर तो कम ही है, तो इसीलिए यहाँ पे जो निकल कर आ रहा है वो अर्निंग पर शेयर सत्ताईस रुपये पचास पैसे आ रहा है, और वहां पर जो निकल कर आ रहा था वो 20 रुपये आ रहा था। यानी कि alternative 2 is better because by adding debt in capital structure earning per share of the company is increases from 20 to 27 rupees per share, 27.5 rupees per share. Even we can say that if here in this case rate of interest is less, return on investment is more, then debt would be a better option because issuing debt leads to earning per share, uh, increase the earning per share, increase the wealth of shareholder. बस आप इसी को एक्सप्लेन करके लिख दोगे। ये आपने अगर बना दिया ना फिर तो खेल ही खत्म हो गया, आपने गेम चेंज कर दिया, टीचर आपको पूरे नंबर देगा। तो आप ध्यान रखना कि न्यूमेरिकल में गलती नहीं होनी चाहिए। तुम्हें कंपेयर करना है आरओआई और रेट ऑफ इंटरेस्ट को, और तुम्हें ऑल्टरनेटिव 1 जैसा है वो लिख दो, फिर ऑल्टरनेटिव 2 लिख देना। मैं ध्यान से बता रहा हूँ क्लास, सबसे पहले क्या आता है, profit before interest and tax, ये डायरेक्टली दे रखा होगा या एक परसेंटेज होगा कैपिटल का, तो टोटल कैपिटल में डेट और इक्विटी दोनों आता है, ध्यान रखना। शेयर होल्डर फंड के अंदर ESC plus PSC plus reserve surplus plus long term debt भी आता है, है ना। Share holder fund plus long term debt मिलाकर कैपिटल एम्प्लॉयड आता था, आप याद करो टर्म 1 में मैंने ही तुम्हें अकाउंटिंग रेशियो पढ़ाया हुआ है। तो ये आ गया पीबीआईटी, पीबीआईटी में से लेस करोगे इंटरेस्ट तो आएगा पीबीटी, पीबीटी में से लेस करोगे टैक्स तो आएगा पीएटी। ओके, ये पूरा का पूरा प्रोसेस रहता है। और इस जो प्रॉफिट ऑफ टैक्सेस को डिवाइड दोगे नंबर ऑफ शेयर से, नंबर ऑफ शेयर, शेयर्स की वैल्यू नहीं दी होगी तो आप एक शेयर 10 का मानना, तो अगर 1 करोड़ की कैपिटल है तो दस, 10 लाख शेयर्स 10 का एक, ऐसा मान लेना, दे रखा हुआ तो अच्छी बात है। तो प्लीज इस क्वेश्चन को अच्छे से इन दोनों क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेना। मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि समझ आया कि नहीं। वीडियो अच्छी लगे लाइक करके शेयर कर देना सारे दोस्तों में, क्योंकि मैंने जो प्रॉमिसेस किए थे क्लास में वो पूरा निभा रहा हूँ, उससे बेहतर कर रहा हूँ। तो आपको क्लास सपोर्ट जरूर करना है, अपनी पढ़ाई करनी है, मेहनत करना है और इस वीडियो को शेयर करना है। टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। 40 ऑफ 40 BST अकाउंट इको, इन तीनों सब्जेक्ट में दिलाने की गारंटी मेरी, अगर आप मेरे कहे चलते हो तो। मैंने जितनी वीडियोस बनाई है आपके लिए कुछ सोच समझ के बनाया, हर एक कंटेंट बहुत अच्छे से आपको दिया है ताकि आप एग्जामिनेशन में चाहे केस स्टडी हो, चाहे आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस हो, चाहे टिप्स हो, चाहे पूरी चीज, सब कुछ आपको यहाँ पे दे दिया है। तो बस पढ़ो, मेहनत करो, आगे बढ़ो। टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।